तो चिल्ड्रेन कैसे हैं? तो बच्चे पिछले वीडियो में हमने डेफिनिट और इंडेफिनिट Adjective की चर्चा की थी। आज मैं डेफिनिट Adjective की जो टाइप है उनकी चर्चा मैं करने जा रहा हूं। तो आइए बच्चे हम इसकी चर्चा करते हैं। तो बच्चे हम डेफिनिट आर्टिकल के जो दो टाइप हैं, टाइप्स हैं उसके हम चर्चा करने जा रहे हैं। पहला टाइप क्या है? पहला है कार्डिनल और दूसरा क्या है? ऑर्डिनल। तो पहले हम कार्डिनल की चर्चा करने जा रहे हैं। तो आइए हम पहले इसको उदाहरण से सीखते हैं। देखिए क्या लिखा है, there is one boy in the room, मतलब कमरे में एक लड़का है। देखिए नाम के पहले क्या आया? वन, एक निश्चित संख्या बता रहा है। क्या बता रहा है? एक, एक निश्चित संख्या बता रहा है। फिर देखिए there are two books on the table, यानी मेज पर दो किताबें हैं। तो यहाँ देखिए नाउन बुक है, बुक के पहले टू आया जो बता रहा है कितनी किताब है, तो दो, यानी निश्चित संख्या का बोध करवा रहा है। फिर देखिए Rajesh has three pens, Rajesh के पास तीन कलमें हैं, यानी देखिए पेन नाउन है उसके पहले थ्री आया। थ्री क्या कर रहा है? बता रहा है कि संख्या, क्या संख्या, तो निश्चित संख्या यानी तीन बता रहा है। तो तीन किताबें हैं, तो ये क्या है आप समझ गए, निश्चित संख्या का बोध कराने के लिए वो cardinal, cardinal numeral adjective, cardinal adjective ये भी कह सकते हैं। तो आइए इसको हम परिभाषित कर। तो बच्चे आप उदाहरण से अच्छी तरह समझ गए होंगे कि मैं क्या बताने जा रहा हूं। तो वो निश्चित नंबर यानी नेचुरल नंबर 1 2 3 4 5 इस तरह के संख्या जो किसी नाउन के पहले आकर के निश्चित संख्या का बोध करा, कराता है, तो इसको हम ग्रामर के भाषा में कार्डिनल Adjective कहते हैं। चलिए तो हम इसको परिभाषित करते हैं। The word that is used with noun to indicate exact number is called cardinal adjective. वैसे शब्द जो किसी नाउन के पहले आ करके एक निश्चित संख्या बतावे तो उसको हम कार्डिनल Adjective कहते हैं। इसको उदाहरण द्वारा समझते हैं। तो देखिए कैसे है, 1 2 3 4, अब इसी तरह चलता चला जाएगा। तो आप इसको वाक्य में प्रयोग करके भी देख सकते हैं। यू हैव 5 फिंगर्स, आपके पास 5 उंगलियां हैं। देखिए तो फिंगर जो क्या है, नाउन है, उसके पहले 5 आया, ये क्या कर रहा है, निश्चित संख्या का बोध करवा रहा है। नाउन के पहले जो आता है उसको क्या कह सकते हैं, Adjective तो कह सकते हैं। तो संख्या बोधक Adjective और वो निश्चित संख्या बताने वाले, तो इसलिए कार्डिनल कहलाएगा कि नहीं है। फिर देखिए there are 8 apples on the tree, मतलब वृक्ष पर कितने सेब हैं? तो आठ सेब हैं। देखिए एप्पल्स नाउन है, उसके पहले एट आया और ये क्या बता रहा है? निश्चित संख्या। तो बच्चे आप अच्छी तरह समझ गए होंगे, लीजिए उतार लीजिए आप। Children I want to बच्चे मैं आशा करता हूँ कि Cardinal Adjective के बारे में अच्छी तरह आप समझ गए होंगे। आइए हम आगे जो टाइप है Ordinal Adjective, तो पहले उसे उदाहरण से देखते हैं। तो आइए क्या है, this is the second day, यह दूसरा दिन है। देखिए डे के पहले ये क्या आया, सेकंड। ये क्या बता रहा है, दूसरा, यानी क्रम बता रहा है, क्रम यानी ये ऑर्डर बता रहा है। अब यहां देखिए this is the second day of the week, और ये बता रहा है कि सप्ताह का दूसरा दिन है, यानी सप्ताह का दूसरा दिन है। उसी चीज माने ये भी क्या कर रहा है, डे के पहले सेकंड आया, दूसरा बता रहा है। फिर यहाँ देखिए Ram is the third boy, Ram तीसरा लड़का है। तो राम देखिए तो यहाँ बॉय के पहले थर्ड आया, थर्ड क्या कर रहा है, कहवा लड़का, तो तीसरा लड़का। ये आप जान गए कि क्या बता रहा है, क्रम बता रहा है, ऑर्डर बता रहा है। फिर यहाँ देखिए this is the fifth day of the month, यह महीने का पांचवा दिन है। देखिए तो डे के पहले क्या आया, फिफ्थ आया। ये क्या कह रहा है कि क्रम बता रहा है, यानी क्या, क्या तो पांचवा, कौन सा दिन, पांचवा, यानी क्रम बता रहा है। तो जैसे हम कहते हैं ना कि महीना का आज पहला दिन है, मानी एक दिन हुआ। अगर हम कहें कि महीना का ये सत्रहवां दिन हो गया, तो सत्रहवां मतलब एक ही दिन है, लेकिन क्रम बता रहा है जो सा सत्रह दिन बीते उसमें से सत्रहवां माने एक दिन है, सत्रहवां दिन, तो वो क्रम बताता है। क्या बताता है, ये क्रम बता रहा है। तो आप समझ गए कैसे क्रम बताने वाले Adjective को क्या कह सकते हैं, Ordinal Adjective। तो आइए बच्चे हम इसको परिभाषित करते हैं। तो बच्चे आप उदाहरण से अच्छी तरह समझ गए होंगे कि मैं क्या बताने जा रहा हूं। तो वो क्या है, ऑर्डिनल, क्या है, Ordinal Adjective, यानी क्रम बताने वाला Adjective। तो आइए हम इसको परिभाषित करते हैं। The word that is used with noun to indicate order is called ordinal adjective. वैसे, वैसे वो शब्द जो किसी नाउन के पहले आ करके यह बतावे कि उसका क्रम क्या है, स्थान क्या है, तो ऐसे Adjective को हम, ऐसे वर्ड को हम Ordinal Adjective कहते हैं। आइए इनको उदाहरण से हम समझते हैं बच्चे। तो देखिए क्या है, first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. ये क्या है, टेंथ है।
twentieth, etc. इस प्रकार से आप देखे होंगे वन से क्या बन जाता है। इसको और बढ़िया से देखिए हम Cardinal Adjective यानी वन से हम कैसे ऑर्डिनल बनाते हैं। वन यानी फर्स्ट हो जाता है, वन से क्या हो जाता है फर्स्ट, टू से क्या हो जाता है सेकंड हो जाता है, थ्री से थर्ड हो जाता है। देख रहे हैं कि जब और, अ, कार्डिनल को ऑर्डिनल में बदलते हैं तो यहाँ थोड़ा सा रूप में भिन्नता आ जाती है। वन से सीधे फर्स्ट हो गया, टू से सेकंड हो गया, थ्री से थर्ड हो गया। लेकिन शेष में क्या करना पड़ता है, टी एच जोड़ देना पड़ता है। टी एच जोड़ करके हम कार्डिनल से ऑर्डिनल बनाते हैं। जैसे फोर में टी एच जोड़ेंगे फोर्थ बन गया, फाइव में अगर टी एच जोड़ेंगे तो फिफ्थ होगा, लेकिन थोड़ा सा अंतर होना पड़ेगा यहाँ। जिस, अ, कार्डिनल के अंत में भी हो तो भी को बदल करके एफ में ला दिया जाता है और तब टी एच जोड़ते हैं। जैसे यहाँ देखिए फाइव में भी है ना, जब हम इसको ऑर्डिनल बनाएं तब क्या करें कि ये बी को बदल करके एफ में ले आए और टी एच जोड़ दिए। फिर उसी तरह से आप देखिए एट है, तो अगर हम इसको ऑर्डिनल बनाते हैं तो टी का लोप कर देंगे और इसके बाद टी एच जोड़ देंगे। देख लीजिए टी का लोप हुआ कि नहीं, बन गया। फिर उसी तरह से ट्वेल्व, ट्वेल्व में देखिए भी है तो इसको हटा देंगे और वहां क्या लाएंगे, एफ लाएंगे। अब इस तरह से ट्वेल्थ हो जाएगा। बच्चे इसको ध्यान देने की जरूरत है। फिर देखिए ट्वेंटी, ट्वेंटी में जिसके अंत में वाई हो, यानी कार्डिनल में वाई रह सकता है ना, ट्वेंटी, फोर्टी इत्यादि तो रह सकता है। तो जब हम इसको क्या बनाएंगे, ऑर्डिनल बनाएंगे, तो वाई को आई ई में बदल देंगे और तब टी एच जोड़ेंगे, यानी क्या होगा, ट्वेंटियथ। तो बच्चे आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अभी भी अगर कोई दिक्कत होगी तो कमेंट बॉक्स में जा करके पूछ सकते हैं। बच्चे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद बच्चे।